जय जग जननी आदि भवानी, जय महिषासुर मारिणी माँ, ऊमा रमा गौरी ब्रह्माणी, जय त्रिभुवन सुखकारिणी माँ। श्वास श्वास में बसी माँ दुर्गा, मन मंदिर है धाम। स्वीकार करो माँ नमन हमारा, कोटि कोटि प्रणाम। जय माता दी। बोलिए अम्बे मात की जय। भगवती महाशक्ति ही परम ब्रह्म परमात्मा है, जो विभिन्न स्वरूपों में विभिन्न लीलाएं करती हैं। इन्हीं की शक्ति से ब्रह्मा विश्व की उत्पत्ति करते हैं। इन्हीं की शक्ति से विष्णु सृष्टि का पालन करते हैं और शिव जगत का संहार करते हैं। अर्थात यही सृजन, पालन और संहार करने वाली आद्या पराशक्ति है। ये ही पराशक्ति नवदुर्गा दस महाविद्या हैं। ये ही अन्नपूर्णा, जगतधात्री, कात्यायनी, ललितांबा हैं। गायत्री, भुवनेश्वरी, काली, तारा, बंगला, षोडशी, त्रिपुरा, धूमावती, मातंगी, कमला और पद्मावती, दुर्गा आदि इन्हीं के रूप हैं। ये ही शक्तिमान और ये ही शक्ति हैं। ये ही नर और नारी हैं और ये ही माता और धाता तथा पितामह भी हैं। जय माता दी, जय हो जगत जननी माँ अंबिका भवानी। प्रिय भक्तगणों, आज से नित्य प्रति हमारे इस चैनल पर पूरे चैत्र माह में देवी भागवत महापुराण की कथाओं को सुनाया जाएगा। आप नित्य प्रति हमारे द्वारा सुनाए गए धार्मिक पौराणिक व्रत कथाओं को बड़े ही प्रेम से सुनते हैं और नित्य कमेंट भी करते हैं। इसके लिए आप सभी दर्शकों का हृदय से धन्यवाद। देवी भागवत पुराण के अनुसार आपने यदि नवरात्रि या चैत्र माह में देवी का व्रत किया, पूजन किया, अनुष्ठान किया, चंडी का पाठ किया, लेकिन यदि आपने जीवन में कभी भी श्रीमद् देवी भागवत का एक श्लोक या अध्याय भी नहीं सुना तो आपको अपने साधना का पूरा पूरा फल नहीं मिलता। यहाँ तक कि देवी भागवत के द्वितीय अध्याय में ये भी लिखा है कि यदि आप कोई साधना विधि विधान नहीं जानते, नवरात्रि का व्रत नहीं कर पाते, तो एक काम अवश्य करें, देवी भागवत पुराण के एक अध्याय को प्रतिदिन श्रवण करें। जो मनुष्य अपने जीवन में केवल श्रीमद् देवी भागवत पुराण के एक अध्याय को रोज श्रवण करता है, उस मनुष्य की कभी भी दुर्गति नहीं होती। माता रानी की कृपा से उसे सब कुछ प्राप्त होता है। धन, पुत्र, वैभव, मान सम्मान माता रानी भक्तों की झोली खुशियों से भर देती हैं। तो आइए माता रानी का गुणगान करते हुए देवी भागवत महापुराण के प्रथम अध्याय का श्रवण करते हैं।
पुराणों की परंपरा में 18 महापुराणों के साथ साथ 18 उपपुराण भी प्राप्त हैं। उपपुराणों में महाभागवत देवी पुराण का महत्वपूर्ण स्थान है। यह पुराण धर्मसार युक्त भक्ति भाव तथा सभी काव्य गुणों से समलंकृत है, जिनकी आराधना करके स्वयं ब्रह्मा जी इस जगत के सृजन करता हुए, भगवान विष्णु पालन करता हुए तथा भगवान शिव संहार करने वाले हैं। योगी जन जिनका ध्यान करते हैं और तत्वार्थ जानने वाले मुनिगण उन्हें मूल प्रकृति कहते हैं। स्वर्ग तथा मोक्ष प्रदान करने वाली उन जगत जननी भगवती को मैं प्रणाम करती हूँ। इस पुराण के आदि वक्ता भगवान सदाशिव तथा श्रोता देवर्षि नारद हैं। एक बार नैमिषारण्य में सौनक आदि महर्षियों ने वेद वक्ताओं में श्रेष्ठ मुनिवर सूत जी से पूछा, हे महामुनि, अब आप स्वर्ग तथा मोक्ष का सुख प्रदान करने वाले उस पुराण का वर्णन कीजिए जिसमें भगवती की उत्तम महिमा का अत्यंत विस्तार से वर्णन किया गया है और उसके यथाविधि श्रवण करने से दिव्य ज्ञान से रहित मनुष्यों में भी नवधा भक्ति उत्पन्न हो जाती है। सूत जी बोले, महाभागवत नामक इस अत्यंत गोपनीय पुराण का वर्णन सर्वप्रथम भगवान शिव ने महात्मा नारद के लिए किया था। पूर्व काल में उसे फिर स्वयं भगवान व्यास ने भक्ति निष्ठ महर्षि जैमिनि के लिए श्रद्धापूर्वक कहा था और फिर उसी को मैं आपसे कह रहा हूँ। उसे प्रयत्नपूर्वक उसे प्रयत्नपूर्वक गोपनीय रखना चाहिए तथा कभी भी प्रकट नहीं करना चाहिए। इसके श्रवण करने तथा पाठ करने में द्विज द्विज को जो पुण्य प्राप्त होता है, भगवान शिव भी सौ वर्षों में उस पुण्य का वर्णन करने में समर्थ नहीं है, तो फिर मैं उसका वर्णन कैसे कर पाऊंगा, क्योंकि वह पुण्य असीम है। यह सुनकर सभी ऋषिगण विस्मित एवं अत्यंत हर्षित हुए। उन श्रेष्ठ मुनियों ने वेद वक्ताओं में श्रेष्ठ सूत जी से पुनः कहा, मुनिवर, जिस तरह से यह श्रेष्ठ पुराण इस पृथ्वी लोक में प्रकाशित हुआ, आप कृपा करके उसका यथार्थ रूप में वर्णन कीजिए। श्री सूत जी बोले, समस्त धर्मशास्त्रों के वक्ता, सभी वेद विदों में श्रेष्ठ धर्मज्ञ, ज्ञान संपन्न, महान बुद्धि वाले महामुनि भगवान महर्षि व्यास जी अठारह पुराणों की रचना करने पर भी किसी प्रकार से संतुष्ट नहीं हुए। उन्हें चिंता हुई कि यह पुराण परम श्रेष्ठ है, जिससे बढ़कर दूसरा कुछ भी इस पृथ्वी पर नहीं है। भगवती का परम तत्व तथा विस्तृत महालय इसमें विद्यमान है। देवी तत्व से अनभिज्ञ मैं इसका वर्णन कैसे कर सकूंगा? ऐसा सोचकर उनके मन में बड़ा क्षोभ हुआ। महाज्ञानी महेश्वर शिव जिसके तत्व को भली भांति नहीं जानते हैं, उनके परम तत्व को जान पाना अत्यंत कठिन है। ऐसा विचार कर परम बुद्धिमान तथा दुर्गा भक्ति परायण व्यास जी ने हिमालय पर्वत पर जाकर कठोर तपस्या की। उनकी तपस्या से प्रसन्न होकर भक्तों से स्नेह रखने वाली भगवती सर्वाणी ने अदृश्य रूप से आकाश में स्थित होकर उनसे यह वचन कहा, महामुने, यहाँ ब्रह्मलोक में समस्त श्रुतियाँ विद्यमान हैं। आप वहाँ पर जाइए, वहाँ आप मेरे संपूर्ण परम तत्व को जान लेंगे। वहाँ श्रुतियों के द्वारा मेरी स्तुति किए जाने पर मैं प्रकट हो जाऊंगी और आपकी जो भी अभिलाषा होगी उसे पूर्ण करूंगी। तदनंतर भगवती की आकाशवाणी सुनकर महर्षि व्यास जी ब्रह्मलोक गए। वहां उन्होंने वेदों को प्रणाम करके पूछा, अविनाशी ब्रह्म पद क्या है? विनय से नम्र महर्षि का यह वचन सुनकर एक एक करके सभी वेदों ने तत्काल मुनि श्रेष्ठ व्यास जी से कहा। ऋग्वेद ने कहा, सभी प्राणी जिसके भीतर स्थित हैं और जिसमें संपूर्ण जगत प्रकट होता है तथा जिसे परम तत्व कहा गया है, वे साक्षात स्वयं भगवती हैं। यजुर्वेद ने कहा, सभी प्रकार के तत्वों से जिसकी आराधना की जाती है, जिसके साक्षात हम प्रमाण हैं, वे एकमात्र भगवती हैं। सामवेद ने कहा, जो इस समस्त जगत को धारण करती हैं तथा योगी जन जिनका चिंतन करते हैं और जिनसे यह विश्व प्रकाशित है, वे एकमात्र भगवती दुर्गा ही इस जगत में व्याप्त हैं। अर्थवेद ने कहा, भगवती के कृपा पात्र लोग भक्ति पूर्ण जिस देवेश्वरी का दर्शन करते हैं, उन्हीं भगवती दुर्गा को लोग परम ब्रह्म कहते हैं। सूत जी बोले, वेदों का यह कथन सुनकर सत्यवती पुत्र व्यास जी ने निश्चित रूप से मान लिया कि भगवती दुर्गा ही परम ब्रह्म है। ऐसा कहकर उन वेदों ने महामुनि व्यास जी से पुनः कहा, जैसा हम लोगों ने कहा है वैसा हम प्रत्यक्ष दिखाई देंगे। ऐसा कहकर सभी श्रुतियां सच्चिदानंद विग्रह वाली शुद्ध स्वरूपा तथा सर्वदेवमयी परमेश्वरी का स्तवन करने लगी। वेदों ने कहा, दुर्गे, आप संपूर्ण जगत पर कृपा कीजिए, परमे आप ही अपने गुणों के द्वारा स्वेच्छानुसार सृष्टि आदि तीनों कार्यों के निमित्त ब्रह्मा आदि तीनों देवों की रचना की है। इसीलिए इस जगत में आपको रचने वाला कोई भी नहीं है। माता, आपके दुर्गम गुणों का वर्णन करने में इस लोक में भला कौन समर्थ हो सकता है। भगवान विष्णु आपकी आराधना के प्रभाव से ही दुर्जय दैत्यों को युद्ध स्थल में मारकर तीनों लोकों की रक्षा करते हैं। भगवान शिव ने भी अपने हृदय पर आपका चरण धारण कर तीनों लोकों का विनाश करने वाले कालकुट विष का पान कर लिया था। तीनों लोकों की रक्षा करने वाली अंबिके, हम आपके चरित्र का वर्णन कैसे कर सकते हैं, जो अपने गुणों से माया के द्वारा साकार परम पुरुष के देह स्वरूपा को धारण करती हैं और जो पराशक्ति ज्ञान तथा क्रिया शक्ति के रूप में प्रतिष्ठित हैं, जिनकी उस माया से विमोहित शरीर धारणी प्राणी भेद ज्ञान के कारण सर्व आंतर आत्मा के रूप में विराजमान आपको ही पुरुष कह देते हैं। अंबिके, उन आप महादेवी को नमस्कार है। स्त्री पुरुष रूप प्रमुख उपाधि समूहों से रहित जो परम ब्रह्मा है, उनमें जगत सृष्टि के निमित्त सर्वप्रथम सृजन की जो इच्छा हुई वह स्वयं आपकी ही शक्ति से हुई और वह परम शक्ति भी स्त्री पुरुष रूप दो मूर्तियों में आपकी शक्ति से ही विभक्त हुई है। इस कारण वह परम ब्रह्म ही मायामय शक्ति स्वरूप ही है। जिस प्रकार जल से उत्पन्न ओले आदि को देखकर मान्य जनों को यह जल ही है ऐसा ध्रुव निश्चित होता है, उसी प्रकार ब्रह्म से ही उत्पन्न उस समस्त जगत को देखकर यह शक्त्यात्मक ब्रह्म ही है। परात्म परम ब्रह्मा में जो पुरुष बुद्धि है वह भी शक्ति स्वरूप ही है, ऐसा निश्चित होता है। जगदम्बिके, देहधारियों के शरीर में स्थित षट चक्रों, मूलाधार चक्र, स्वाधिष्ठान चक्र, मणिपुर चक्र, अनाहत चक्र, विशुद्धाख्य चक्र तथा आज्ञा चक्र में ब्रह्मादि जो छह विभूतियां सुशोभित होती हैं, वे प्रलयांत के आपके आश्रय से ही परम पद को प्राप्त होती हैं। इसलिए शिवे शिव आदि देवों में स्वयं की ईश्वरता नहीं है, अपितु वह तो आप में ही है। देवी, एकमात्र आपके चरण कमल ही देवताओं के द्वारा वंदित है। दुर्गे, आप हम पर प्रसन्न हो। सूत जी बोले, इस प्रकार श्रुतियों के द्वारा वेद वचनों से स्तुति की गई। सनातनी जगदम्बा सती ने अपना स्वरूप दिखाया। तभी प्राणियों के भीतर स्थित रहने वाली उन ज्योति स्वरूपणी भगवती ने व्यास जी के अंश का नाश करने के लिए इच्छा स्वरूप धारण किया। उनकी आकृति हजारों सूर्यों के प्रकाश से युक्त थी, करोड़ों चंद्रमाओं की कांति से सुशोभित हो रही थी, हजारों भुजाओं से उत्पन्न थी।
दिव्य शस्त्रों से सुसज्जित थीं, दिव्य अलंकारों से शोभायमान थीं एवं उनके शरीर पर दिव्य गंधों का लेप लगा हुआ था। वे सिंह की पीठ पर विराजमान थीं और कभी-कभी शव पर सवार भी दिखाई पड़ती थीं। वे भगवती चार भुजाओं से सुशोभित थीं। उनके शरीर की प्रभा नवीन मेघ के समान थी। वे क्षण क्षण में कभी दो, कभी चार, कभी दस, कभी अठारह, कभी सौ तथा कभी अनंत भुजाओं से युक्त होकर दिव्य रूप धारण कर लेती थीं। वे कभी विष्णु रूप में होकर उनके वाम भाग में लक्ष्मी का रूप धारण करके विराजमान दिखाई पड़ती थीं। कभी राधा सहित कृष्ण के रूप में हो जाती थीं। कभी स्वयं ब्रह्मा का रूप धारण करके उनके वाम भाग में भगवती के रूप में दृष्टिगत होती थी और कभी शिव का रूप धारण कर उनके वाम भाग में गौरी रूप में स्थित हो जाती थी। इस प्रकार उन सर्वव्यापिनी ब्रह्मस्वरूपिणी भगवती ने अनेक प्रकार के रूप धारण कर व्यास जी का संशय दूर कर दिया। सूत जी बोले, इस प्रकार पराशर पुत्र व्यास जी भगवती का दर्शन करके उन्हें परम ब्रह्म के रूप में जानकर जीवन मुक्त हो गए। तदनंतर भगवती ने उनकी अभिलाषा जानकर उन्हें अपने चरण तल में स्थित कमल के दर्शन कराए। मुनि व्यास जी ने उस कमल के हजार दलों में परमाक्ष स्वरूप महाभागवत नामक पुराण को देखा। द्विजो तब सिर झुकाकर स्तुति करते हुए देवी को सादर प्रणाम करके कृत कृतज्ञ होकर वे महर्षि व्यास जी अपने आश्रम चले गए। उन्होंने भगवती के चरणों में स्थित कमल में परमाक्षर स्वरूप पवित्र महाभागवत पुराण का जिस रूप में दर्शन किया था, उसी रूप में उसे प्रकाशित किया। उन्होंने अत्यंत स्नेह पूर्वक मुझे यह पुराण सुनाया और मैंने उसे सुना तथा सम्यक रूप से हृदय में धारण किया। अब मैं स्नेह के कारण आप लोगों से उस पुराण का वर्णन करूंगा। आप लोग प्रयत्न पूर्वक इसे गुप्त रखिएगा। हजारों अश्वमेघ तथा सैकड़ों वाजपेय यज्ञ इस महाभागवत पुराण की सोलहवीं कला के भी तुल्य नहीं है। इस प्रकार महापातकी प्राणियों की भी रक्षा के लिए इस भूलोक में महाभागवत पुराण प्रकाशित हुआ। इस प्रकार महाभागवत पुराण के अंतर्गत श्री सूत शौनक वाक्य ने महाभागवत प्रकाशन नामक पहला अध्याय पूर्ण किया। अम्बे तू है जगदम्बे काली, जय दुर्गे खप्पर वाली, तेरे ही गुण गाए भारती। ओ मैया हम सब उतारे तेरी आरती।
तेरे भक्त जनों पर भीड़ पड़ी है मैया भारी, दानव दल पर टूट पड़ो माँ करके सिंह सवारी। सौ सौ सिंहों से तू बलशाली, अष्टभुजाओं वाली, दुष्टों को पल में संहारती। ओ मैया हम सब उतारें तेरी आरती। अम्बे तू है जगदम्बे काली, जय दुर्गे खप्पर वाली, तेरे ही गुण गाएं भारती। ओ मैया हम सब उतारें तेरी आरती। माँ बेटे का है इस जग में बड़ा ही निर्मल नाता, पूत कपूत सुने हैं पर न माता सुने कुमाता। सब पे करुणा दर्शाने वाली, अमृत बरसाने वाली, दुखियों के दुखड़े निवारती। ओ मैया हम सब उतारें तेरी आरती। अम्बे तू है जगदम्बे काली, जय दुर्गे खप्पर वाली, तेरे ही गुण गाएं भारती। ओ मैया हम सब उतारे तेरी आरती। नहीं मांगते धन और दौलत, नहीं मांगते सोना माँ, हम तो मांगे माँ तेरे मन में एक छोटा सा कोना। सबकी बिगड़ी बनाने वाली, लाज बचाने वाली, सतियों के संतन को तारती। ओ मैया हम सब उतारे तेरी आरती। अम्बे तू है जगदम्बे काली, जय दुर्गे खप्पर वाली, तेरे ही गुण गाएं भारती। ओ मैया हम सब उतारें तेरी आरती। चरण शरण में खड़े तुम्हारी, ले पूजा की थाली, वरद हस्त सर पर रख लो माँ संकट हरने वाली। माँ भर दो भक्ति की रस प्याली, अष्टभुजाओं वाली, भक्तन के कारज तू ही सारती। ओ मैया हम सब उतारे तेरी आरती। अम्बे तू है जगदम्बे काली, जय दुर्गे खप्पर वाली, तेरे ही गुण गाएं भारती। ओ मैया हम सब उतारे तेरी आरती।